Modi जी आए हैं तो भारत में अंधविश्वास ज्यादा बढ़ गया है।
ना नौकरी मिलेगा। आज
स्कूल, शिक्षा, कॉलेज के जगह मंदिर ज्यादा बन रहा है और मंदिर मस्जिद के ज्यादा लड़ाई लड़ रहे हैं Modi ji.
कॉलेज यूनिवर्सिटी बनना चाहिए।
जी बनना चाहिए। इन तो शिक्षा पर भी जी एस टी लगा दिया अठारह परसेंट कि हम जब पढ़ेंगे लिखेंगे आगे बढ़ेंगे, मेरे किस्मत के द्वार खुद खुल जाएंगे जब हम पढ़ेंगे, बेटा बेटियों में फर्क न कर पाएंगे जब हम पढ़ेंगे। खत्म Modi लहर, आप बहुजन लहर, बहुजनों का लहर आने वाला।
अच्छा, बहुजन बहुजनों की सरकार बनेगी।
जी जी
अरे जुमलाबाजी नहीं चलेगा इस बार, युवा है हम और युवा रोएगा तो जुमलाबाजी सब खत्म, जाग गया।
अच्छा, युवा जाग गया।
युवाओं के भावनाओं के साथ कोई खेला है तो अकेले नरेंद्र मोदी जी हैं। किसानों के साथ कोई अत्याचार किया है तो नरेंद्र मोदी जी हैं। एजुकेशन में बात क्यों नहीं करते हैं, शिक्षा में बात क्यों नहीं करते हैं?
अमित शाह की रैली थी लेकिन उसमें बहुत कम ही भीड़ जाती है। वही चिराग पासवान हो या पप्पू यादव या विपक्ष की तेजस्वी यादव, उन सब की रैली में बहुत ज्यादा भीड़ होती है। तो क्या देश से Modi लहर खत्म हो गई है? खास करके bihar से Modi लहर खत्म हो गई है।
Modi जी आएंगे कभी भी, इसलिए जो आज जितना भी विकास हो रहा है Modi जी के दम पर हो रहा है। दस साल पहले कोनो रोड बढ़िया नहीं था bihar में।
कौन विकास होले भैया?
दस साल पहले विकास नहीं हुआ था।
अच्छा, इसे पूछे कि कौन सा विकास होले है?
देखिए दे
देखिए, विकास के बात हम बोलते हैं।
कैसे पहले हमारे, देखिए हम अपने ए भैया
मौका मिलेगा, हाँ मौका मिलेगा,
ट्रेन जाना है,
पहले ही ये वीडियो
बताने दीजिए ना।
ट्रेन
ट्रेन जाए के बाद खाली शिकायत कर देगा। अरे पहले हमारे द्वार पर जाता था, इतना पाक था। आज जब से Modi जी आए हर एक जगह चेकिंग होकर रोड बन रहा है, बिजली मिल रहा है, राशन मिल रहा है।
ये बोल रहे हैं कि किस्मत बदल जाएगा। एक गाना इसी पर निकला है कि हम जब पढ़ेंगे लिखेंगे आगे बढ़ेंगे, मेरे किस्मत के द्वार खुद खुल जाएंगे जब हम पढ़ेंगे। अरे जब हम पढ़ेंगे तो डॉक्टर इंजीनियर बन जाएंगे, जब हम पढ़ेंगे तो बच्चों को पढ़ाएंगे, बेटा बेटियों में फर्क न कर पाएंगे जब हम पढ़ेंगे।
तो पढ़िएगा तो एक
बहुत बड़ी बात कही
जी जी
मिनट
आपने, जब हम पढ़ेंगे तभी सब चीज होगा।
जी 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 अंधविश्वास Modi जी आए हैं तो भारत में अंधविश्वास ज्यादा बढ़ गया है,
पढ़ेंगे तभी ना नौकरी मिलेगा। आज
अंधविश्वास बढ़ गया।
अंधविश्वास बढ़ गया है। स्कूल, शिक्षा, कॉलेज के जगह मंदिर ज्यादा बन रहा है और मंदिर मस्जिद के ज्यादा लड़ाई लड़ रहे हैं Modi ji.
कॉलेज यूनिवर्सिटी बनना चाहिए।
जी बनना चाहिए। इन तो शिक्षा पर भी जी एस टी लगा दिया अठारह परसेंट और जो भी हमारे बहुजन, Modi नहीं आएंगे सौ परसेंट खत्म Modi लहर, आप बहुजन लहर, बहुजनों का लहर आने वाला।
हम्म Modi नहीं आएंगे, Modi लहर खत्म। अच्छा, बहुजन बहुजनों की सरकार बनेगी।
जी जी बी एस पी चौबीस में बी एस पी आएगी और महागठबंधन के सरकार में।
कौन आएंगे, कौन होगा प्रधानमंत्री? अच्छा अच्छा, प्रधानमंत्री कौन बनाएंगे?
प्रधानमंत्री जितने भी रहेंगे india alliance के, अगर जो बहन कुमारी आती है तो एकदम पक्का सी एम बन जाए, पी एम बन जाएगी।
रोजगार नहीं चाहिए।
अरे कमा के तो सब आदमी खाइए रहा है, तब क्या होएगा रोजगार?
हम्म
इतना दिन से पच्चीस साल से कोनो रोजगार नहीं मिल रहा था। ए पहले बताइए भैया, पच्चीस साल पहले bihar में बहुत ज्यादा रोजगार था, बहुत फैक्ट्री था। Bihar का पूरा गुंडागर्दी राज चला रहा है, लोग बतिया रहा है। पच्चीस साल में क्या हुआ? पूरा गर्दा में मिटा दिया पूरा विकास। आज हमारा पूरा बिहारी सब जाके दूसरा नहीं, पहले सुनिए, दूसरा जगह जाके पिटा रहा है, वहाँ सब दूसरा स्टेट वाला क्या बोलता है, तुम्हारा बिहारी सब अवकात नहीं है, जो तुम्हारा बहन बेटी सब आके झाड़ू पोछा करती है।
पूरा विकास को कर्जा में मिटा दिया। सही बोले।
Modi लहर खत्म हो गया, नहीं आएंगे Modi.
खत्म खत्म। अरे जुमलाबाजी नहीं चलेगा इस बार, युवा है हम, और युवा रोएगा तो जुमलाबाजी सब खत्म, जाग गया।
अच्छा, युवा जाग गया। किसकी सरकार?
इंडिया गठबंधन, rahul gandhi बैठेगा, बस इतना जान लीजिए।
हम्म तो सब कहता है कि पप्पू है, rahul gandhi तो पप्पू है, सब कहता है।
अरे पप्पू दस गो के बोले से पप्पू हो जाएगा, उसके इतना कोई पढ़ा लिखा है?
हम्म
सिंपल सी बात, बोले से खाली हो जाएगा।
बोले से नहीं होगा, नहीं।
जुमलाबाजी नहीं ना करना है, जुमलाबाजी करने से कोई फायदा नहीं ना है।
हम्म बस युवा जाग गया, Modi नहीं आएंगे।
बस Modi नहीं आएगा, बस इतना जान लीजिए।
Modi लहर है,
Modi लहर ही दिखाई दे रहा है और कहाँ कुछ दिखाई
चारों तरफ Modi है। लेकिन अमित शाह की रैली थी, भीड़ नहीं था, उससे ज्यादा तो चिराग पासवान में भीड़ थी।
रुकना यार है।
अमित शाह की रैली में भीड़ नहीं थी, ऐसा लग रहा।
उसमें खाली आर जे डी आर जे डी सब चिल्ला रहा था, देखिए ना वीडियो, खाली आर जे डी आर जे डी चिल्ला रहा था।
हाँ, वीडियो देखे थे आप, देखे होंगे। हाँ, Modi जी की भी रैली थी तो खाली कुर्सी था, ऐसा लग रहा है कि लहर खत्म हो गया।
कैसे बोलते हैं Modi लहर है?
करते हैं लोग, जैसे आप मीडिया वाले यहाँ पे सब हर पार्टी के लोग हैं
हम्म
महीना बीतने दीजिए ना,
पसंद करने वाले।
क्या
कमल एकदम दो महीना के बाद देखिए कमल हर एक जगह छाने लगेगा।
आएगा कमल है?
मैम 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 ये ये इससे पूछिए, जो भी शिक्षित राज्य है, देखिए जो भी शिक्षित राज्य है, शिक्षित राज्य में bjp की हमको गवर्नमेंट दिखा दीजिए।
कमल का रिश्ता महक है ना।
जो शिक्षित राज्य है, केरल ई टी सी, जो साउथ साउथ में आप जाइएगा, साउथ में कहाँ है bjp? आपको bjp कहाँ मिलेगा?
कहना चाहते जो अनपढ़ राज है वहीं पे है bjp की सरकार।
हाँ, जैसे अनपढ़ में हम लोग अव्वल नंबर पे आते हैं, यू पी, bihar, बस यहाँ देख लीजिए bjp.
हम्म हम्म अनपढ़ बोल रहे हैं, इतने I A S I P S निकले हैं bihar से,
तो हम लोग अनपढ़ bihar से।
अब बांग्लादेश जहाँ गुरबादी का देश है वहीं पर बेसी
देखिए आप देखिए,
फिर विदेश में, अब दूसरा देश में कहाँ चल गए।
congress का रहता है।
ये विदेशी नीति की बात कर रहे हैं ना, सुनिए
ये मैडम, एजुकेशन पे टैक्स क्यों लगा मालूम है?
हाँ हम्म अच्छा।
ना पढ़ेगा इंडिया ना बढ़ेगा इंडिया, ठीक है।
मैम,
एजुकेशन पे टैक्स ही है। Modi जी का बात जहाँ तक कर रहे हैं तो Modi जी का चुनाव क्षेत्र जब दो हज़ार चौदह का जो सबसे पहले आया था तो क्या आया था? हर हर Modi घर घर Modi. लेकिन दो हज़ार चौदह के बाद निकल गए बढ़ के गड़बड़ Modi, ठीक है।
अच्छा।
युवाओं के भावनाओं के साथ कोई खेला है तो अकेले नरेंद्र मोदी जी हैं।
हम्म
किसानों के साथ कोई अत्याचार किया है तो नरेंद्र मोदी जी हैं। एजुकेशन में बात क्यों नहीं करते हैं? शिक्षा में बात क्यों नहीं करते हैं? जितने भ्रष्टाचारी है भाजपा में जाने के बाद वो संस्कारी हैं।
सुनिए, अभी भी जितना भाजपैया है ना, भाजपैया अभी जितना भी भाजपैया जो congress से गया है, अभी जितना भी congress bjp में गया है ना, bjp का जितना भी नेता congress में है वो सब पलट दे तो bjp का सुपड़ा साफ हो जाएगा, समझे?
हम्म Modi नहीं आएंगे।
सबको तो पाल पोस के congress से बड़ा किया है।
अच्छा,
ये जो जितना भी अभी छोटका मोटका नेता देख रहे हो सब congress के दम पे कूद रहा है। वो congress तो है जन्मभूमि, समझे? आज ये अनभक्त भी लोग जो पी रहे हैं ना, वो इंदिरा गांधी का पोलियो पी के इतना बड़का हो गए, समझे?
तो सब चीज congress की है,
सब लगभग चीज के सत्तर साल में क्या नहीं किए हैं पूछ लीजिए।
Modi कुछ नहीं किए हैं दस साल में।
वहाँ किए हैं ना, फेंके हैं, समझे?
क्या देखो बोल रहे हैं।
आ, आप जैसे आप जैसे मीडिया का तनख्वाह बढ़ा दिए हैं, समझे?
अच्छा, मेरा तनख्वाह Modi जी को बढ़ाएंगे।
हाँ, और अनभक्त का पेट बढ़ गया है, और क्या, और कुछ है?
अनुभव
अन,
आज आज युवा कुछ दिन में आत्महत्या कर लेगा,
आप अनभक्त हैं।
हाँ और देखिए इंडिया
बेरोजगार से ही मर जाएगा, ठीक है। अभी अभी भुखमरी से मर रहा है, अभी भुखमरी से मर रहा है, ठीक है।
सही बोले, सुनिए देखिए पंद्रह लाख पे बात हुई थी स्टार्ट और पाँच किलो राशन पे लाके खत्म किया है। पंद्रह लाख पे बात हुआ ना, पाँच किलो राशन दे पे खत्म किया है। अनभक्त का साला कुछ उसकी चड्डी फट जाए ना मैम, तब भी बोलेगा मोदी मोदी, मगर कुछ भी ना। रियलिटी जानिएगा ना, रियलिटी में अनभक्त कुछ नहीं है।
मोदी जी मोदी जी जितना अपना विज्ञापन, अपना प्रचार करने का अपना प्रचार करने का इतना पैसा खर्च किए ना पत्रकार बाबू, अगर वो जनता के हित के लगाते ना तो जनता सर चढ़ के बोलती, आज मोदी मोदी जनता करती, ठीक है। लेकिन मोदी जी एक पहले कैंडिडेट हैं जिन्होंने फेंकने के लिए।
अभी भी तो जनता मोदी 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 भक्त कोई नहीं है यहाँ पे, मोदी कोई नहीं है, लहरे नहीं।
अरे मोदी का लहरे नहीं है तो मोदी भक्त कहाँ से दिखेगा? मोदी का कोई चाहे नहीं करता तो मोदी भक्त कहाँ से दिखेगा?
अच्छा
यही है, यही है, यही है।
जनता के बीच थे और ऐसी बातचीत होती रहेगी। बाकी आप भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।